नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर की परीक्षा फॉर्म जमा करने का अंतिम मौका। Jharkhand में साल 2023 के लिए मैट्रिक व इंटरमीडिएट के परीक्षार्थी 4 जनवरी तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकते हैं। परीक्षा फॉर्म विलंब शुल्क के साथ जमा लिया जा रहा है। बता दें, जनवरी के अंत तक जैक द्वारा परीक्षा कार्यक्रम भी जारी कर दिया जाएगा। वर्ष 2023 की कक्षा नौ व ग्यारहवीं का परीक्षा फॉर्म और वर्ष 2024 की मैट्रिक व इंटर परीक्षा का पंजीयन फॉर्म जमा करने की अंतिम तिथि भी 4 जनवरी है। डीईओ 5 जनवरी तक फॉर्म सत्यापित कर सकते हैं। कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा अप्रैल में ली जाएगी। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा को लेकर मॉडल क्षेत्र प्रश्न पत्र भी तैयार किया गया है। जैक मैट्रिक व इंटर की परीक्षा होली के बाद तीसरे हफ्ते में शुरू हो सकती है, जबकि प्रैक्टिकल परीक्षा 20 फरवरी के बाद शुरू हो सकती है। Jharkhand के स्कूलों में दिया जाएगा योग का प्रशिक्षण। स्कूली बच्चों को योग के प्रति रुचि पैदा करने के उद्देश्य से राज्य के स्कूलों में योग प्रशिक्षण अभियान चलाया जाएगा। इसमें राज्य के सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त कुल 15,215 स्कूलों में छठी बारहवीं तक के विद्यार्थियों को जोड़ने की योजना बनी है। स्कूलों के बच्चे हेल्थ एवं वेलनेस सेंटर के योग एम्बेसडर से एक दिन का प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे। आयुष निदेशालय के प्रस्ताव पर स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने आदेश जारी कर दिया। योजना के तहत सबसे ज़्यादा तेरह सौ छियासठ स्कूल पलामू के और उसके बाद बारह सौ अस्सी स्कूल गिरिडीह के शामिल किए गए हैं। बता दें, जिलों के उपायुक्तों और सिविल सर्जन को जारी आदेश में बताया गया है कि योग प्रशिक्षण का सत्र चार पालियों में आयोजित होगा, जिसका पहला सत्र सात से ग्यारह जनवरी 2023 चलेगा। वहीं दूसरी पाली पंद्रह से उन्नीस जनवरी, जबकि तीसरी पाली इक्कीस से पच्चीस जनवरी और चौथी पाली 28 से 1 फरवरी तक चलेगी। Jharkhand में तैयार किए जाएंगे बिरसा किसान। कृषि मंत्री बादल ने कहा है कि तीन साल में कृषि विभाग 30 लाख किसानों तक पहुंच गया है। अगले दो साल में और 28 लाख किसानों तक पहुंचने का लक्ष्य है। पाँच साल के कार्यकाल में सरकार अंठावन लाख बिरसा किसानों की फौज तैयार कर लेगी। इसमें हर किसान को कुछ न कुछ सरकारी योजना का लाभ मिलेगा। इसके लिए विभाग काम कर रहा है। इसके लिए नई तकनीक का भी उपयोग हो रहा है। इससे बार बार सरकारी योजना का लाभ लेने वाले किसानों की पहचान हो जाएगी। बता दें, श्री बादल मंगलवार को कृषि विभाग की ओर से आयोजित रबी कार्यशाला का उद्घाटन करने के बाद संबोधित कर रहे थे। विपक्ष ने यूपी बिहार वालों को आगे कर नियोजन नीति को कराया रद्द। अध्यक्ष Jharkhand में नियोजन नीति को एक साजिश के तहत विपक्ष ने बिहार और यूपी के लोगों को आगे कर लागू होने नहीं दिया। हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई और दायर करने वालों में यूपी और बिहार के लोग शामिल हैं। ये बात है Jharkhand विधानसभा के स्पीकर सह नाला विधायक रविंद्रनाथ महतो ने कुंडहित के खजूरी में नल जल योजना शिलान्यास के दौरान कही। उन्होंने कहा है कि सड़कें बनती है, बिगड़ती है, योजनाएँ शुरू होती है, नई बनती है, ये परिपाटी चलती रहती है, लेकिन Jharkhand के मूलवासियों के लिए जो niyojan niti की ज़रूरत है उस पर सभी झारखंडियों को जागरूक होने की ज़रूरत है। उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू होगा तो हमारे बच्चों का भविष्य उज्जवल होगा। हर राज्य की सरकार अपने बच्चों के भविष्य को संवारने के लिए niyojan niti बनाती है, लेकिन हमारे राज्य के niyojan niti में बिहार और यूपी के लोगों को क्या अधिकार है दखल अंदाजी करने का, ये सोचने वाली बात है। Jharkhand में अवैध शराब का सप्लाई करने वाला गिरोह का सरगना गिरफ्तार। Ranchi पुलिस ने Jharkhand के अलग अलग जिलों में अवैध शराब का सप्लाई करने वाला गिरोह का सरगना गणेश गोराई को गिरफ्तार किया है। आरोपित से नगड़ी थाना में पूछताछ की जा रही है। एसएसपी को सूचना मिली थी कि गणेश नगड़ी इलाके में भारी मात्रा में अवैध शराब लेकर पहुंचा था। पुलिस और उत्पाद विभाग की टीम ने नगड़ी इलाके में छापेमारी कर आरोपित को पकड़ा और उसके पास से अवैध शराब भी बरामद किया। आरोपित बंगाल का रहने वाला है। Jharkhand में उसके खिलाफ दर्जनों मामला दर्ज है। Jharkhand में एसटी एससी अल्पसंख्यकों को बेहतर शिक्षा के लिए सात एकलव्य आवासीय विद्यालय। Jharkhand में हेमंत सोरेन की सरकार के कार्यकाल में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और अल्पसंख्यक वर्ग के बच्चों के लिए प्रदेश में सात एकलव्य आवासीय विद्यालय बने हैं। ये आवासीय विद्यालय बिहार की सीमा से सटे चतरा जिला के अलावा उप राजधानी dumka में भी खुले हैं। गिरिडीह, लातेहार, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और गुमला जिला में भी एक एक एकलव्य आवासीय विद्यालय का निर्माण कराया गया है। बता दें, Jharkhand प्रदेश में सात एकलव्य आवासीय विद्यालय के निर्माण पर कुल बहत्तर करोड़ रुपए का खर्च आया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पंद्रह नवंबर 2022 को Jharkhand स्थापना दिवस पर इन सात आवासीय विद्यालयों का ऑनलाइन उद्घाटन किया। पंद्रह लाख का इनामी माओवादी कमांडर अमन गांझू का आत्मसमर्पण। कभी बुढ़ा पहाड़ पर सक्रिय रहा पंद्रह लाख इनामी माओवादी कमांडर अमन गांझू ने आत्मसमर्पण कर दिया है। बता दें, सितंबर महीने में Jharkhand पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के संयुक्त ऑपरेशन ऑक्टोपस के तहत बुढ़ा पहाड़ को नक्सलियों से खाली कराया गया था। अब अमन गांझू नक्सली विरोधी अभियान के तहत नक्सलियों से बुढ़ा पहाड़ खाली होने के बाद से भी भागा फिर रहा था। बुढ़ा पहाड़ को खाली कराने के बाद बुढ़ा पहाड़ की चोटी पर झालू डेरा लातेहार जिला में तिसिया एवं नावाटोली तथा Jharkhand की सीमा से सटे छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिला में पुंदाग में सुरक्षा बलों ने कैंप स्थापित किया है। सुरक्षा बलों के कैंप की बदौलत नक्सलियों को फिर से सक्रिय होने का मौका नहीं मिल पा रहा है। यही वजह है कि उस इलाकों में जो बचे हुए नक्सली हैं वह या तो भाग रहे हैं या आत्मसमर्पण कर रहे हैं। मालगाड़ी दुर्घटना के दूसरे दिन भी दो ट्रेनें रद्द। हावड़ा नई दिल्ली रेल मार्ग पर मंगलवार की अहले सुबह हुई मालगाड़ी दुर्घटना के 12 घंटे बाद रेल सेवा बहाल कर दी गई, पर घटना के दूसरे दिन भी यात्री ट्रेनें प्रभावित है। बता दें, धनबाद डेहरी ऑनसोन इंटरसिटी दोनों तरफ से रद्द कर दी गई है। गया से आसनसोल के बीच चलने वाली मेमू एक्सप्रेस गोमो से आसनसोल के लिए भी रवाना की गई। धनबाद होकर चलने वाली हावड़ा नई दिल्ली पूर्वा एक्सप्रेस आज भी धनबाद के बदले आसनसोल, जसीडीह और पटना होकर चली है।
कोरोना के नए वेरिएंट को देखते हुए बढ़ी बूस्टर डोज की डिमांड। चीन में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए धनबाद समेत पूरे राज्य में सतर्कता बढ़ा दी गई है। खासकर टीकाकरण को लेकर लोग अब फिर से जागरूक हुए हैं। जिले में पिछले एक सप्ताह से टीकाकरण की रफ्तार बढ़ी है। इसमें बूस्टर डोज लेने वालों की संख्या भी बढ़ोतरी हुई है। पहले जहां जिले में हर दिन औसतन 10 से 20 लोग बूस्टर डोज लेने पहुंचते थे, वहीं अब इनकी संख्या हर दिन औसतन 100 के पार हो गई है। जिले में पिछले एक सप्ताह में कुल अड़तीस सौ चौबीस डोज दी गई है। इनमें से बूस्टर डोज लेने वालों की संख्या ग्यारह सौ छिहत्तर है, जो कि कुल टीकाकरण का करीब इकतीस प्रतिशत है। Ranchi के सिंगर ईशा आलिया की कोलकाता में हत्या। Ranchi के रहने वाली सिंगर और मॉडल ईशा आलिया की हत्या कर दी गई है। वो अपने पति और बच्चे के साथ कोलकाता गई थी, जहां लुटेरों ने उसे गोली मार दी। बता दें, राजधानी Ranchi के बरियातू इलाकों में रहने वाली नागपुरी सिंगर और मॉडल ईशा आलिया की कोलकाता में हत्या कर दी गई। ईशा अपने पति के साथ किसी कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए कोलकाता गई हुई थी। बुधवार की सुबह अज्ञात हमलावरों के द्वारा हावड़ा में ईशा की हत्या कर दी गई। फिलहाल कोलकाता पुलिस मामले की तफसील में जुटी हुई है। Jharkhand में आमने सामने बीजेपी कांग्रेस। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा दिल्ली पहुंचकर कुछ दिनों के लिए रोक दिया गया है। नए साल में दिल्ली से कश्मीर के लिए भारत जोड़ो यात्रा शुरू होगी, लेकिन राजनीति के केंद्र में भारत जोड़ो यात्रा बनी हुई है। Jharkhand बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि राहुल गांधी को राजनीति की क ख ग घ अंग नहीं आती। इसके जवाब में कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने कहा है कि एक डरे सहमे भाजपा नेता का बयान है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय में कोर कमेटी की बैठक के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि राहुल गांधी को राजनीति की क ख ग घ भी नहीं आती है। उन्होंने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा के दिल्ली में अल्प विराम से पहले लाल किला से चीन पर बात किए, लेकिन चीन पर बात करने से पहले राहुल गांधी फाउंडेशन के लिए चीन से सहयोग लिया या नहीं, यह लोगों को बताना चाहिए। स्थानीय नीति पर बोले लोबिन, अधर में लटका झारखंडी युवाओं का भविष्य। बोरियो के झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने साफ शब्दों में कहा है कि अब जब स्थानीय नीति ही लागू नहीं होगा तो Jharkhand के शिक्षित छात्रों का भविष्य का क्या होगा। यहाँ अब तक पेशा एक्ट और एसपीटी एक्ट लागू नहीं हो सका है। कोर्ट ने इसे भी रद्द कर दिया है। आगे आने वाले समय में सरकार क्या करती है, देखने वाली बात होगी। लोबिन हेम्ब्रम कहा है कि वर्तमान में राज्य के लोग रोजगार के अभाव में बाहर जा रहे हैं। वे मंगलवार को प्रखंड कार्यालय के पास स्थित हॉट परिसर में ग्राम प्रधान के साथ बैठक की। बैठक में विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित niyojan niti, एसपीटी एक्ट, पेशा एक्ट के बारे में जानकारी दी। प्रखंड कमेटी, पंचायत कमेटी विस्तार संगठन मजबूती पर भी चर्चा की। विधायक ने कहा है कि सरकार ने आदेश दे रखा है कि हर गांव में तीन तीन योजना देनी है ताकि लोगों को काम मिल सके और दो वक्त की रोटी मिले, लेकिन काम नहीं हो रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.